जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मीतू अपने channel be perfect with MEETU SHUBHAAYU में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। सो, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और ईश्वर से आप सबकी खुशहाली की कामना करती हूँ। सो, दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है because आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ टिप्स फॉर ग्लोइंग स्किन और healthy and clean skin. Because ये हर कोई चाहता है कि उसका फेस एकदम क्लीन हो, ग्लोइंग हो, एकदम स्किन एकदम स्मूथ हो, फ्लेकी स्किन ना हो, ड्राइनेस ना हो, पिगमेंटेशन ना हो। कहने का मतलब है कि हर कोई चाहता है कि उसकी स्किन एकदम हर समय ग्लोइंग रहे और क्लीन और क्लियर रहे, चाहे वो फेस की हो चाहे वो बॉडी की हो। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही सारे tips for glowing skin and clean and clear skin. तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वन, हमें इस बात का पता होना चाहिए कि हमारी जो स्किन टाइप है वो क्या है। बेसिकली चार तरह की स्किन टाइप होती है, oily, normal, dry and combination skin. तो हमें अपनी स्किन टाइप का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारी स्किन किस टाइप की है। टिप नंबर टू, हमें जो प्रोडक्ट्स का चूज करना है प्रोडक्ट्स को, वो हमें अपनी स्किन टाइप ही चूज करना है। ये नहीं हमने किसी ने हमें कोई चीज़ बताई, हमने किसी चीज़ का रिव्यू देखा और हमने वो खरीदा और यूज़ करना शुरू कर दिया, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। हमें अपनी स्किन टाइप स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही प्रोडक्ट्स को चूज करना है। टिप नंबर थ्री, प्रोडक्ट्स को यूज करते समय मतलब ड्यूरेशन, आप जब प्रोडक्ट्स यूज कर रहे हैं तो कई प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं कि बीच में हम छोड़ देते हैं और कुछ टाइम पे दूसरा प्रोडक्ट यूज कर लेते हैं और फिर कुछ टाइम बाद हम फिर दोबारा पुराने वाले प्रोडक्ट्स पे वापस आ जाते हैं, भाई ये रखा है चलो उसको यूज कर लेते हैं। तो उस केस में आपको एक्सपायरी ज़रूर चेक करनी है प्रोडक्ट की कि कहीं वो एक्सपायर तो नहीं हो गया है, because कई बार एक्सपायरी प्रोडक्ट्स लगाने से भी हमारी जो स्किन है वो डैमेज हो जाती है। टिप नंबर फोर है दोस्तों, मैक्सिमम या एडुकेट इंटेक ऑफ वाटर। पानी का रोल भी हमारी हेल्दी स्किन के लिए बहुत ही ज़रूरी है। मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगी, मैं सिर्फ आपको ये कहूंगी प्रॉपर पानी इंटेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हेल्दी एंड ग्लोइंग स्किन के लिए। हेल्दी डाइट, हेल्दी डाइट बहुत ज़रूरी होती है। मैं हेल्दी डाइट से आपको ये नहीं बोलूँगी कि आप अपने मनपसंद की चीज़ें नहीं खाइए, खाइए, वीक में एक बार खाइए, टेन डेज में एक बार खाइए, जिसे हम कहते हैं चीटिंग डे। मैं भी सेलिब्रेट करती हूँ चीटिंग डे जिसे हम कहते हैं, वो करिए। पर ये कि नहीं आप डेली आप जंक फूड और अनहेल्दी और लाइक फ्राइंग फूड और ये सब खा रहे हैं तो इसका भी हमारी बॉडी पे फ़र्क पड़ता है और जो बॉडी पे जो इसका बैड इफेक्ट्स होता है वो हमारे एक टाइम पे हमारे फेस पे भी आ जाता है, लाइक इन the मतलब ऐसे कहते हैं ना पिंपल्स के रूप में या एक्ने के रूप में हमारी स्किन पे वो दिखने लगता है। तो डाइट का स्पेशली आपको ध्यान, आपको स्किन केयर कम से कम दिन में दो बार ज़रूर करना है, एक बार सुबह और एक बार रात को सोने से पहले। स्किन केयर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ये कि नहीं हमने एक बार सुबह कर लिया और पूरा दिन चल रहा है वो और रात को हम ऐसे सो जाए, नहीं, हमें स्किन केयर दो टाइम कम से कम करना होता है। नेक्स्ट स्टेप, हमें स्किन केयर जो हम करते हैं उसमें हमें तीन चीज़ें ज़रूर इंक्लूड करनी चाहिए। बाकी आप चाहे कुछ करें या ना करें, सी टी एम यानी कि क्लिनजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग, ये तीन टिप्स ऐसी होती हैं जो हमें ज़रूर फॉलो करनी चाहिए। क्लिनजिंग, टोनिंग और मॉइस्चराइजिंग तीनों स्टेप हमें एक साथ करने चाहिए अपनी स्किन केयर रूटीन के अंदर। Next tip and the most important tip जो हम लोग बहुत मतलब पता होते भी हम लोग लापरवाही कर जाते हैं और वो बहुत हमारे लिए बैड इफेक्ट होता है हमारी फेस की स्किन के लिए, वो होता है मेकअप रिमूव। मेकअप को ज़रूर रिमूव करके सोइए, या जो मान लीजिए आपका कोई दिन का दिन में आपने मेकअप करा, मेकअप का आपका जो काम है वो ख़त्म हो गया, तो उसके बाद तुरंत मेकअप को रिमूव करके अपना पूरा प्रॉपर स्किन केयर फॉलो करिए, क्योंकि मेकअप स्किन पे लगे रहने से भी क्या होता है, हमारे धीरे धीरे वो प्रोडक्ट्स हमारे स्किन के अंदर एब्जॉर्ब होते हैं, या ज़्यादा देर लगे रहने के कारण वो क्या हमारे फेस पे एक्ने और पिंपल्स वगैरह उससे आ जाते हैं। Next tip and the most important tip, makeup जब भी आप फुल कवरेज मेकअप करें, लाइक कोई भी लाइक बी बी सी सी या फाउंडेशन का यूज़ करें, तो आप उससे पहले प्राइमर का यूज़ ज़रूर करें। That is most and most important thing. Primer का यूज़ करने से क्या होता है, वो हमारे फेस से प्राइमर क्या है, एक लेयर सी बना देता है, जिसके कारण जो हम ऊपर जो प्रोडक्ट यानी कि लाइक हाईलाइटर है, फाउंडेशन है, कुछ भी अप्लाई करते हैं तो वो हमारी स्किन के अंदर एब्जॉर्ब नहीं होता है, वो बाहर ही बाहर रहता है और हमारी स्किन के अंदर वो जाने नहीं देता है। तो प्राइमर एक क्लियर का काम करता है, हमारे पोर्स जो ओपन पोर्स होते हैं उनको मिनिमाइज करता है, क्लोज करता है, जिससे कि जो हम केमिकल वाले जो प्रोडक्ट्स हैं वो हम जो लगाते हैं वो हमारी स्किन के अंदर नहीं जाते हैं और हमारे फेस को हम नहीं पहुंचाते। सनस्क्रीन का यूज़ ज़रूर करें, ये कि नहीं कि हम घर में बैठे हैं और बाहर नहीं जा रहे हैं तो टैनिंग नहीं होगी। सनस्क्रीन का यूज़ ज़रूर। जो फेस वॉश है हम जल्दी जल्दी ना रिव्यूज़ देख के चेंज कर लेते हैं, ये बहुत अच्छा ये ले लेते हैं, ये इकोनॉमिकल है ये लेते हैं, वो नहीं करना है आपको। जो फेस वॉश है, क्योंकि फेस वॉश का भी हमारे ग्लोइंग स्किन, हेल्दी स्किन में बहुत बड़ा रोल है, तो फेस वॉश भी आपको अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग लेना है कि आपकी स्किन टाइप किस टाइप की है, आपको उस टाइप का ही फेस वॉश यूज करना है। नेक्स्ट टिप, आपको बहुत जल्दी जल्दी प्रोडक्ट्स को स्विच नहीं मारना है, यानी कि बहुत जल्दी जल्दी हमें प्रोडक्ट्स को चेंज नहीं करना है। ये करने से भी क्या होता है कि एक प्रोडक्ट का जो असर है वो पूरी तरह से हमारी स्किन पे नहीं आ पाता है, हमारी स्किन सेटल नहीं हो पाती उस प्रोडक्ट के साथ और नेक्स्ट स्विच करके नेक्स्ट यूज कर लेते हैं, तो ये भी बहुत गलत है। हमको जल्दी जल्दी प्रोडक्ट्स को चेंज नहीं करना है। इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। टॉल से रिलेटेड बहुत सारी चीजें हैं जो हमें ध्यान रखनी चाहिए। नंबर वन कि हमें जो बॉडी का टाल है और फेस का टाल है वो अलग अलग रखने चाहिए। कभी भी हमें बॉडी और फेस का टाल एक एक जैसा नहीं रखना चाहिए। हमें दोनों यानी कि फेस का और बाकी रेस्ट ऑफ द बॉडी का टॉवल्स हमेशा अलग रखने चाहिए। डेली अगर आप बॉडी का चाहे एक बार को आप एक दिन छोड़ के एक दिन वॉश करें, लेकिन फेस का जो आप टॉवल है वो डेली वॉश करें, चाहे वो एक बार यूज करा हुआ हो, दो बार यूज करा हो, उसको डेली आप वॉश करके ही यूज करें। और उसको प्रॉपरली आप धूप लगाएं, उसको सुखाएं, यानी कि वो गीला गीला नहीं होना चाहिए। गीला रहने से क्या होता है, टॉवल में बैक्टीरियाज वगैरह पैदा हो जाते हैं और जब उसको हम यूज करते हैं तो हमारी स्किन में वो चले जाते हैं, जिससे बाद में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो टॉवल का बहुत बड़ा रोल है। Next important thing regarding towel कि हमें एक दूसरे के टॉवल की भाई बच्चे का रखा है उसी से हमने अपना मुंह पोंछ लिया, हस्बैंड का रखा उसी से मुंह पोंछ लिया, नहीं, टॉवल हमारे सबके अलग अलग होने चाहिए और पर्टिकुलरली हमारा भी बॉडी और फेस का टॉवल बिल्कुल अलग होना चाहिए। और most important thing regarding towel की टाल जो है फेस के लिए वो बहुत सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत ज़रा हार्ड नहीं होना चाहिए कि वो जब आप उसको यूज करें तो आपकी स्किन छिल दे या स्किन पे आपके रैशेज आए या आपको कोई प्रॉब्लम हो। जितना सॉफ्ट टॉवल होगा वो उतना ही आपकी स्किन के लिए बेटर। तो कभी भी फेस पे साबुन नहीं यूज करना है, सोप का यूज नहीं करना है। Always use face wash for cleaning your face, because जो फेस वॉश है वो हमारी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग, हमारी जो फेस की स्किन होती है उसके अकॉर्डिंग बनाए जाते हैं, वो बहुत ही माइल्ड होते हैं। और जो हमारी नॉर्मल बॉडी का जो सोप होता है वो हमारी रेस्ट ऑफ द बॉडी के अकॉर्डिंग होता है। तो never use a soap on your face, always use a face wash. जब पिंपल और एक्ने हो जाते हैं, हम उन्हें जल्दी सही करने के चक्कर में या कहीं जाना होता है या लाइक हमें लगता है कि बहुत बुरे लग रहे हैं तो हम उन्हें छीलना शुरू कर देते हैं, पीलिंग शुरू कर देते हैं। वो बिल्कुल नहीं करनी है, दैट इज वेरी रॉन्ग. उससे बेटर है कि आप उस पर कोई दवाई लगाइए, कोई DIY करिए जिससे आपके वो ठीक हो जाए। छीलने से क्या होता है, वो थोड़े टाइम बाद ठीक तो हो जाएंगे, लेकिन जो उसके निशान है, पैचेस हैं, वो हमेशा के लिए रह जाते हैं, जो बाद में बहुत ही बुरे लगते हैं। तो कभी एक्ने या पिंपल वगैरह कुछ भी होता है तो उसे हमें छीलना नहीं है, उसको हमें ठीक होने के लिए अपना ट्रीटमेंट फॉलो करना है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि जब हम जैसे हम टच करते हैं, लाइक मान लीजिए यहाँ पे मेरे कुछ हुआ, मैंने उसको टच करा, टच करने के बाद वो अगर फिंगर मैंने दूसरी जगह लगा दी तो वो क्या है, वहां से जो इन्फेक्शन है वो उस एरिया से उस जगह पे भी ट्रांसफर हो जाएगा और इस तरह से धीरे धीरे करके मेरे पिंपल्स वगैरह मेरे फेस पे फैल जाएंगे। इसलिए कहते हैं कि जो पिंपल्स वगैरह होते हैं उन पे बार बार हैंड नहीं लगाना चाहिए, उन्हें छेड़ना नहीं चाहिए। अगर उसका यूज करा हुआ हैंड आपने कहीं और लगा दिया तो आपके पिंपल्स उस जगह पे भी होने स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि इन्फेक्शन स्प्रेड होना स्टार्ट हो जाएगा। हम लोग जब बाहर जाते हैं, हम सोचते हैं बाहर गए थे स्किन केयर तो करके गए थे, अब लौटते हैं तो स्किन केयर क्या करना या फेस वगैरह क्लीन क्यों करना, नहीं, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. कभी भी आप जब बाहर से आते हैं तो आपको अपना जो भी आपने मेकअप वगैरह करा है वो रिमूव करना है, और मेकअप नहीं भी रिमूव करा है तो आपको दोबारा से फेस को वॉश करके अपनी CTM यानी कि क्लिनजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग जरूर करनी है। बिकॉज हम जब बाहर जाते हैं टैनिंग भी होती है, पोल्यूशन भी होता है, डस्ट भी होती है, जो हमारे फेस पे क्या है, स्किन पे स्टक हो जाती है और थोड़े टाइम बाद वो पिंपल्स और एक्ने में ट्रांसफर हो जाती है। तो इसलिए बाहर से आने के बाद तुरंत अपने फेस की जो स्किन केयर रूटीन है वो ज़रूर फॉलो करें। वीक में दो बार फेस की स्क्रबिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी आप स्क्रबिंग करिए, चाहे आप DIY करिए, चाहे आप रेडीमेड करिए, लेकिन स्किन की जो स्क्रबिंग है वो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्क्रबिंग से क्या होता है, जो हमारी डेड स्किन होती है वो रिमूव हो जाती है, ब्लैक हेड्स, हमारे जो डेड सेल्स होते हैं वो रिमूव हो जाती है और स्किन में क्या है, चमक आ जाती है। और पोर्स जो ओपन होते हैं स्क्रबिंग करते समय, उससे क्या है, जो हमारी अंदर की गंदगी होती है स्किन की वो भी बाहर निकल आती है। हाँ, लेकिन एक बात का आपको जरूर ध्यान रखना है, स्क्रबिंग करके आपको अपने फेस को ऐसे नहीं छोड़ना है। स्क्रबिंग करके तुरंत आपको टोनर यूज करना है जो आप यूज करते हैं, और उसके बाद मॉइस्चराइजर यूज करना है। Because scrubbing करते समय क्या होता है, हमारे जो पोर्स हैं वो ओपन अप हो जाते हैं। ओपन अप होने के कारण क्या होता है, अगर हम उसमें बाद में टोनर नहीं लगाएंगे स्क्रबिंग करने के बाद, तो वो पोर्स ओपन ही रहेंगे और उसमें हमारी डस्ट पोल्यूशन जाएगी जो हमारी स्किन को बहुत ज्यादा नुकसान देगी। तो फेस को स्क्रब करने के बाद टोनिंग जरूर करें। टोनिंग करने से क्या होगा, हमारे जो पोर्स ओपन होंगे स्क्रबिंग के टाइम पे वो मिनिमाइज हो जाएंगे और उसके बाद मॉइस्चराइजर जरूर लगाएं ताकि हमारी जो स्किन है वो नॉर्मल आ जाए। क्योंकि स्क्रबिंग में थोड़ा बहुत हम लोग इस तरह से करते हैं, थोड़े बहुत स्क्रबिंग में से कहते हैं ना, लाइक चंकी पार्टिकल्स होते हैं, उससे थोड़ा सा स्किन ना थोड़ी सी लाइक हार्श टाइप हो जाती है। तो उसको नॉर्मल करने के लिए और अपनी स्किन को दोबारा से ना बैलेंस में लाने के लिए स्क्रबिंग के बाद टोनिंग और टोनिंग के बाद मॉइस्चराइजर जरूर लगाएं। जब भी आप कोई DIY use करें, आपने देखा होगा जो मेरी भी DIY की वीडियो होती है, मैं हमेशा आप लोगों को सजेस्ट करती हूँ कि आप एक पैच टेस्ट अपने हैंड पे या नेक पे ज़रूर कर लें, because हर चीज़ हर किसी को सूट नहीं करती है। ये ज़रूरी नहीं है कि जो DIY है नेचुरल चीज़ों से बना हुआ है वो आपको सूट कर जाएगा। पहले उसका पैच टेस्ट ज़रूर कर लें, उसके बाद ही वो DIY use करें। मालूम पड़ा आपने डायरेक्ट यूज़ कर लिया, वो आपकी स्किन पे फ़ायदा नहीं करा और कुछ एलर्जी हो गई, ईचिंग हो गई, तो वो आपकी फेस को डैमेज कर देगा। तो first always for patch test while मतलब बिफोर यूजिंग अ DIY। यही सेम नेक्स्ट टिप है, यही सेम टिप प्रोडक्ट्स के साथ है। कोई भी आप नया प्रोडक्ट जब यूज करते हैं अपने फेस के लिए, स्किन के लिए, तो आप उसका पहले पैच टेस्ट जरूर कर लें कि वो आपकी स्किन पे कोई रिएक्शन तो नहीं दे रहा है, एलर्जी तो नहीं दे रहा है। नेक्स्ट टिप, DIYs में आप मान लीजिए एक DIY मैंने शेयर करा, मान लीजिए कोई भी उसमें मैंने चार चीजें यूज करी, लेकिन उसमें एक चीज ऐसी है पर्टिकुलर जो आपको सूट नहीं करती और आपको पता है, लेकिन फिर भी आपने उसे मिक्स कर लिया और अप्लाई कर लिया और आपकी स्किन पे वो नुकसान कर गई, तो इससे बेटर है आप DIYs करिए, बहुत अच्छी बात है। मैं भी रेगुलर DIYs बहुत करती हूँ, लेकिन मुझे पता है कि मुझे ये चीज़ सूट नहीं करती, तो आप उस DIY में वो चीज़ को स्किप करके, और मान लीजिए मैंने किसी DIY में नींबू डाला, नींबू मुझे सूट नहीं करता, तो बाकी जो तीन चीज़ें हैं वो मैं मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई करूंगी और नींबू को मैं स्किप कर दूंगी। तो DIY के अंदर कोई चीज़ आपको ऐसी पता है कि आपकी स्किन को सूट नहीं करती है तो प्लीज़ उसको मिक्स मत करिए। बहुत से लोग सोचते हैं कि हमारी स्किन ज़्यादा फेशियल ब्लीच करवाने से बहुत ज़्यादा ग्लोइंग लगेगी, हेल्दी लगेगी, डैमेज नहीं होगी। नहीं, हर चीज़ की एक लिमिटेशन होती है। तो आप अपनी एज के अकॉर्डिंग और एक प्रॉपर रेगुलर टाइम इंटरवल के हिसाब से ही और अपनी स्किन पे ब्लीच और फेशियल करवाएं। ये कि नहीं आप हर हफ्ते करवा रहे हैं, हर पंद्रह दिन बाद नहीं। हर चीज़ की एक एज होती है, एक रेगुलर टाइम इंटरवल होता है, इतने टाइम इंटरवल पे आपको कराना चाहिए। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपकी एज कितनी है, आपकी स्किन टाइप कैसी है और आपकी स्किन पे क्या क्या प्रॉब्लम्स है, उसके हिसाब से ही आप अपना ब्लीच फेशियल जो भी है वो ट्रीटमेंट आप लीजिए। ये कि नहीं कि आप हर पंद्रह दिन बाद और हर हफ्ते ले रहे हैं कि स्किन हमारी इसी से बैलेंस रहेगी, नहीं, ये उतना फायदा नहीं करेगा, उतना आपको नुकसान करेगा। तो हर बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार हम क्या करते हैं, एक दूसरे के जो प्रोडक्ट्स हैं वो यूज कर लेते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं, मान लीजिए लिपस्टिक है, अब मैंने लिपस्टिक अपने लिप पे अप्लाई करी, वही लिपस्टिक मैंने अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर ली, तो मेरे लिप्स पे मान लीजिए कोई प्रॉब्लम है या मान लीजिए मेरी फ्रेंड के लिप्स पे कोई प्रॉब्लम है, तो मेरी प्रॉब्लम उसके जब उसने सेम लिपस्टिक अप्लाई करी तो वो उसके में शिफ्ट हो गई, और मान लीजिए मेरे में नहीं है उसके पे है, उसने जब मुझे यूज करके दी तो मैंने कभी वो लिपस्टिक जब यूज करी तो उसका जो इन्फेक्शन है या जो बैक्टीरिया थे वो उस प्रोडक्ट के थ्रू मेरे लिप्स पे ट्रांसफर हो गए। तो आपको इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स जो लाइक डायरेक्ट हमारी स्किन के टच में आते हैं, लिपस्टिक हो गई, काजल हो गया, आईलाइनर हो गया, आईब्रो पेंसिल हो गई, हमेशा आपको अपने किसी के साथ शेयर नहीं करने चाहिए, पर्टिकुलर अपने यूज करने चाहिए। मैं ये नहीं बोल रही शेयरिंग नहीं, शेयरिंग करिए, लेकिन उन प्रोडक्ट्स की जो आपकी स्किन पर डायरेक्ट टच नहीं हो रहे। मान लीजिए कोई पंप वाले प्रोडक्ट्स हैं वो आप यूज कर सकते हैं, पंप वाला फाउंडेशन है वो आप यूज कर सकते हैं। तो ऐसे प्रोडक्ट्स जो आपकी स्किन से टच होके आप किसी दूसरे का शेयर मतलब टच होते हैं वो आप किसी दूसरे का शेयर नहीं करें। स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग रखने के लिए टोनर का यूज जरूर करिए। टोनर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे हेल्दी स्किन के लिए और हमारे जो ओपन पोर्स होते हैं उनको धीरे धीरे मिनिमाइज भी करता है। तो टोनर ऑलवेज यूज करिए। विटामिन सी रिच सीरम या डाइट में आप विटामिन सी ज़रूर लीजिए, because vitamin C बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है खाने में भी लेना और हमारे ऊपर फेस से अप्लाई करने के लिए भी। मैंने कुछ DIYs भी अपने चैनल पे शेयर करे हैं रिलेटेड टू विटामिन सी, उनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहे। लोकल प्रोडक्ट्स का यूज़ कम से कम करिए, चाहे मैं कह रही हूँ आप धीरे धीरे करके अपनी मेकअप किट, अपना स्किन केयर जो स्किन केयर प्रोडक्ट्स हैं वो उसका कलेक्शन करिए, अपने बजट के अकॉर्डिंग करिए। मैंने भी ऐसे ही करा है, लेकिन लोकल प्रोडक्ट्स की मतलब ये मेरे बजट में नहीं है या ये बहुत मैं इतना इसमें क्यों इन्वेस्ट करूं, स्किन के मामले में नो कॉम्प्रोमाइज, एक एक करके कलेक्शन करिए अच्छे प्रोडक्ट्स की, रिव्यूज देख के, और अपनी स्किन टाइप लोकल प्रोडक्ट्स का यूज बिल्कुल मत करिए। भले आप धीरे धीरे यूज, आप अपनी कलेक्शन बनाइए, लेकिन लोकल प्रोडक्ट्स का यूज मत करिए। अगर वो एक बार आपकी स्किन पर रिएक्शन कर गए तो उसके जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत क्या कहते हैं ना भयानक होंगे, उतना आपको फायदा नहीं करेंगे, उससे आपकी स्किन को डैमेज कर देंगे। तो उससे बेटर है कि आप अच्छे प्रोडक्ट्स का यूज करिए। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि मेकअप में यूज होने वाले सारे brushes, makeup brushes plus beauty blenders plus sponges plus puff, जो भी आप यूज करते हैं मेकअप को अप्लाई करने के लिए, उनको आपको रेगुलर वॉश करके अच्छे से सुखा के और डब्बे में पैक करके रखना है, जिससे कि उनमें डस्ट नहीं जाए। कई बार क्या होता है, हम आलस में क्या है तीन चार मेकअप लुक्स कर लिए और फिर भी हमने अपने ब्रशेज और स्पॉन्जेस वगैरह को वॉश नहीं करा है। उससे क्या होगा, धीरे धीरे प्रोडक्ट लगे होने के कारण उनमें क्या है बैक्टीरियाज और जर्म्स पैदा होने स्टार्ट हो जाएंगे। और जब हम उन बिना वॉश करे हुए ब्रशेज और स्पॉन्जेस वगैरह का यूज करेंगे अपनी स्किन पे, तो हमारी स्किन पे पिंपल्स वगैरह आने के बहुत चांसेस रहते हैं। कई बार इस प्रॉब्लम के कारण एलर्जी भी हो जाती है। तो आपको इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि आपको अपने ब्रशेस बहुत एक या मैक्सिमम दो दो मेकअप लुक निकालने के बाद उन्हें आपको अच्छे से वॉश करके सुखा के और किसी डब्बे में पैक करके रखना है, जिससे कि उनमें डस्ट ना लगे। आपको उनको ऐसी ओपन नहीं छोड़ना। टॉवल यूज करते हैं तो हम क्या करते हैं, कई बार मैंने देखा कई लोग होते हैं टॉवल लिए और ऐसे ऐसे रगड़ रगड़ के फेस पे उसको अपने फेस को धोने के बाद मतलब ड्राई करते हैं। नहीं, ये बहुत गलत तरीका है। आप टॉवल को लीजिए और ऐसे ऐसे डैब डैब करके डैब डैब करके हल्के हल्के हाथ से अपने फेस को सुखाइए। आपको स्किन को रगड़ना नहीं है, भले ही आपका टॉवल कितना सॉफ्ट है, लेकिन आपको स्किन को ऐसे रगड़ना नहीं है। हल्की time to time black heads और व्हाइट हेड्स को भी रिमूव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, because हमारी स्किन की जो ब्यूटी में या आप कह लीजिए क्लीनिनेस में क्या है, कई बार ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स किसी किसी के बहुत ज़्यादा होते हैं तो वो बहुत बुरे लगते हैं, बहुत भद्दे लगते हैं। तो time to time black heads और व्हाइट हेड्स को भी रिमूव करना बहुत ज्यादा जरूरी। नेक्स्ट टिप दोस्तों कि 100% आप मेकअप प्रोडक्ट्स पे डिपेंड मत रहिए कि रेडीमेड प्रोडक्ट्स पे। बीच बीच में मैं आपको सजेस्ट करूंगी, मेरी पर्सनल एडवाइस है, बाकी मानना ना मानना आपके ऊपर है, कि बीच बीच में आप DIYs जरूर करते रहिए। वो क्या है, हमारी स्किन को क्या है टाइम टू टाइम नरिश करते हैं और एक नेचुरल सा ग्लो भी देते हैं। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगी 100% आप रेडीमेड प्रोडक्ट्स पे डिपेंड मत रहिए, करिए, मैं भी करती हूँ, लेकिन बीच बीच में कुछ कुछ DIYs भी करते रहिए। है फेशियल हेयर, जो फेशियल हेयर बोलते हैं, जो हमारे अनवांटेड हेयर्स होते हैं, लाइक यहाँ पे होते हैं, फोरहेड पे होते हैं, यहाँ पे होते हैं, टाइम टू टाइम इन्हें भी रिमूव करते रहिए, because facial hair remove करने से भी क्या होता है, हमारी स्किन एकदम क्लीन लगती है और एकदम ग्लोइंग सी लगती है। कई बार क्या होता है किसी के बहुत ज़्यादा होते हैं, थिक होते हैं बहुत ज़्यादा फेशियल हेयर, तो इसकी वजह से भी हमारा कॉम्प्लेक्शन भी डाउन लगता है और हमारे जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा you know you know मतलब डस्टी डस्टी सी लगती है, गंदी गंदी सी लगती है। तो फेशियल हेयर भी टाइम टू टाइम आप रिमूव करते रहिए। इंपॉर्टेंट टिप, मैक्सिमम आप जो यूज़ है वो पंप वाले प्रोडक्ट्स का करिए। जैसे पंप वाले प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें क्या होता है, पंप वाले प्रोडक्ट में क्या है, हमें अपने फिंगर और हैंड्स वगैरह का यूज़ नहीं करना, डायरेक्ट हमने उसका बॉटल का कैप खोला और पंप करा और फिर उसको बंद करके रख दिया। उससे क्या होता है, जितने कम से कम हमारे हैंड यूज होंगे प्रोडक्ट में जाएंगे उसके टिप पे, उसके माउथ पे, उतना ही ज़्यादा अगर मान लीजिए उस समय हमारे हाथ गंदे हैं या किस तरह का हमारे हाथ में बैक्टीरिया जर्म है, तो वो उस प्रोडक्ट में जाएगा और जब हम उस प्रोडक्ट को यूज़ करेंगे तो वो उस प्रोडक्ट के थ्रू हमारी स्किन पे आएगा। तो ये बहुत ध्यान रखने वाली बात है। कोशिश करिए मैक्सिमम जो प्रोडक्ट्स हैं आप उसमें अपने फिंगर्स वगैरह का यूज़ ना करें, मैक्सिमम आप पंप वाले प्रोडक्ट्स यूज़ करें। जैसे टोनर्स हो गए, आजकल फाउंडेशन भी पंप वाले आ रहे हैं, तो मैक्सिमम आप कोशिश करिए पंप वाले प्रोडक्ट्स यूज़ करिए। और अगर पंप वाले नहीं भी हैं तो आप उनके अंदर लाइक प्रोडक्ट्स के अंदर फिंगर मत इंसर्ट करके उसमें मतलब उसको प्रोडक्ट को आप डायरेक्ट टच मत करिए। मान लीजिए कोई फाउंडेशन है मेरे पास, पंप वाला नहीं है, तो मैं उसको थोड़ा सा लूंगी, अपनी स्किन पे ऐसे डालूंगी और बाकी मैं बंद करके रख दूंगी। मैं पूरे प्रोडक्ट में मैं अपनी फिंगर उसके जो कैप पे है, मुंह पे, इस तरह से नहीं फेरूंगी। उससे क्या है, जो हमारे अगर हाथ में उस समय जर्म्स या बैक्टीरिया हैं तो वो हैंड से प्रोडक्ट में चले जाएंगे और प्रोडक्ट जब हम फेस पे अप्लाई करेंगे तो वो हमारे फेस पे आ जाएंगे। तो इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर पंप वाले प्रोडक्ट्स नहीं है तो उनको आप डायरेक्ट टच ना करके पहले थोड़ा सा आप अलग से निकाल लें और बाकी रख दें और उसके बाद उसको आप अपने फिंगर या हैंड या ब्रशेस से यूज़ करें। तो दोस्तों ये थी मेरी कुछ टिप्स, आ, आ, मतलब कुछ क्या मतलब मतलब मैंने बहुत सोच समझ के वीडियो बनाई है, कोई टिप रह ना जाए। ये टिप्स थी आपको ज़रूर ज़रूर फॉलो करनी होती है for glowing healthy and clean and clear skin के लिए। I hope आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, वीडियो शेयर करिएगा और बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली आपको मिलती रहे। सो, दोस्तों फिर मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।